क्वेश्चन नंबर 21 बहुत आसान सा है, बिल्कुल देखने में लग रहा होगा लेकिन बहुत आसान है। क्यों आसान है? क्योंकि हमें बस d y over d x की वैल्यू फाइंड करनी है। और ये, ये क्या है हमारे पास, ये हमारा डिटर्मिनेंट का साइन है, हमें डिटर्मिनेंट निकालना आता है, आता है कि नहीं आता? पूरा चैप्टर इसके ऊपर तो, तो हमें d y over d x निकालना है, ठीक है। तो पहली बात तो ये डी वाई डी एक्स निकालने से पहले क्या मैं इसको, ठीक है, क्या मैं इसको ऐसे लिख सकता हूँ, y is equal to f of x into में determinant of M N B C minus g of x into में determinant of L, L M A C और फिर plus h of x determinant of, थोड़ी जगह कम हो गई उस side, determinant of, uh, L M A B. एक ही बात है। अभी कैसे हुआ, अगर डाउट हो तो मैं क्लियर कर दूं कि हम डिटर्मिनेंट में करते क्या है कि ये लिखते हैं, उसके बाद हम इसको इससे मल्टीप्लाई करते हैं, है ना, फिर हम माइनस साइन लगाते हैं, उसके बाद ये लिखते हैं, ठीक, और उसके बाद जो भी इसके पास ये जो बच गया ये वाला और ये वाला, मतलब एल और सी को मल्टीप्लाई करते हैं और ए और एन को मल्टीप्लाई करते हैं, यहाँ पे एन आएगा, है ना। तो मैं वही कर रहा हूँ, अगर आप ध्यान से देखो तो ये क्या है, m into C plus B into N minus g x L into C into A into N, एक ही बात है, बस लिखने का तरीका अलग है, ठीक है। तो ये तरीके से भी हम लिख सकते हैं, ये बात नोट कर लो। अब देखो आप अब, अब इसको ईजिली डिफ्रेंशिएट कर सकते हो। कैसे कर सकते हो आप, डी वाई और डी एक्स में कहूँ आपको निकालने के लिए तो आपको क्या करना पड़ेगा, ये हमारा क्या है, वेरिएबल है, ये तो कांस्टेंट वैल्यू है, m into C B into N करना पड़ेगा यहाँ पे, तो कांस्टेंट वैल्यू तो आएगी, ये भी कांस्टेंट ये भी कांस्टेंट, तो कांस्टेंट को हम वैसे छोड़ देते हैं, बस हमें डिफ्रेंशिएट किसको करना पड़ेगा, इसको एफ एक्स को, जी एक्स को और एच एक्स को। तो एफ एक्स को करो डिफ्रेंशिएट, क्या आएगा हमारे पास, एफ डैश एक्स आएगा, इंटू में ये पूरा पूरा रह जाएगा क्योंकि तो कांस्टेंट है, एम एन बी सी, और माइनस जी डैश एक्स और एल एन ए सी और प्लस एच एक्स को करो डिफ्रेंशिएट तो हमें एच डैश एक्स मिलेगा इंटू में L M A C. Okay, अब देखो ध्यान से, हमने इसको ऐसे लिखा था, है ना, हमने इसको ये काटा नहीं है मैंने यहाँ पे, हमने इसको ऐसे लिखा था जी, अ, एफ ऑफ एक्स इंटू में ये, जी ऑफ एक्स इंटू ये, एच ऑफ एक्स इंटू ये। अब मैं इसको चाहूँ तो क्या ऐसे लिख नहीं सकता, एफ डैश एक्स, ठीक, फिर ये हमारे पास यहाँ पे एम यहाँ पे आएगा, एन यहाँ पे आएगा, बी यहाँ पे आएगा, सी यहाँ पे आएगा, फिर मैं लिखूंगा जी डैश एक्स, तो यहाँ पे एल आ जाएगा मेरा और यहाँ पे मेरा ए आ जाएगा और एन सी ये रहा और एच डैश एक्स यहाँ लिखूंगा, ये मेरा एल एम ए बी ये रहा, ठीक है। तो मैंने इसको ऐसे लिख दिया, एक ही बात है, है ना, और ये हमें प्रूव करना था, तो हेंस प्रूव। ओके, सिंपल है ना, बस हमने थोड़ा सा इसको डिटरमिनेंट को ओपन किया, फिर डिफ्रेंशिएट किया और वापस इसको डिटरमिनेंट के फॉर्म में लिख दिया। ओके।